हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat 87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग Rainbow Class 4 से लेसन नंबर 1 का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, जिस लेसन का नाम Wake up है। फ्रेंड्स, इसका मैंने हिंदी अनुवाद पहले ही अपलोड कर दिया है और अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो प्लीज़ आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, वहाँ पे आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, वो वीडियो अगर आप लोग जब तक नहीं देखेंगे तब तक आपको इसके क्वेश्चन आंसर समझ में नहीं आएंगे। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि who are, who are already awake, ठीक है। तो अभी स-, फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि सबसे पहले कौन जग चुके हैं, राइट। तो हमने यहाँ पे कई चीज़ों को लिया हुआ है जिसमें बर्ड्स है। अच्छा, ये बूजिंग बीस मैंने लिखा हुआ है, तो मैं आपको यही बताना चाहता था कि आपको बूजिंग नहीं लिखना है, राइट। आपको बूजिंग बीस नहीं लिखना है। बहुत सारे स्टूडेंटों को मैंने देखा कि वो बूजिंग बीस लिख चुके थे, लेकिन ये गलत है। आपको बर्ड्स लिखना है, बीज लिखना है, यहाँ पे काउस लिख देना है, है ना, हॉर्सेस लिखना है, डॉग्स लिखना है एंड ई टी सी। ओके, तो बर्ड्स, बीज, काउस और the horses, the ducks, E T C are already awake, ठीक है। जो पोएम में जो चीज़ें जो जगी हुई हैं, जो जीव जगे हुए हैं, हमें उन्हीं के बारे में लिखना है कि चिड़ियाएँ, मधुमक्खियाँ, गाय, घोड़े, बत्तख एंड ई टी सी, मतलब एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें जो है वो जगी हुई हैं। हम चाहे तो और भी कुछ चीज़ों का नाम लिख सकते थे, बट हमने इतना ही लिखा क्योंकि आंसर थोड़ा सा लंबा हो जाता, राइट। अब चलिए हम लोग दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और दूसरे क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं। तो हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है वो ये है कि where are the birds singing, okay. तो जो चिड़ियाएं हैं वो कहाँ गा रही हैं। जैसा कि हम लोगों ने पोएम में देखा था कि जो चिड़ियाएं थी वो गीत गा रही थी, तो जो चिड़ियाएं हैं वो कहाँ गा रही हैं गीतों को। तो अभी हमारा क्वेश्चन का आंसर होगा कि the birds are singing in the trees. जो चिड़ियाएं हैं वो पेड़ों में गा रही हैं और पेड़ों पर बैठ कर गा रही हैं, ठीक है। सुबह सुबह का, अ, जो समय है वो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मनभावन है। तो उस समय सुबह में चिड़ियाएं भी उठ करके गीत गा रही हैं, मधुर गीत गा रही हैं, राइट। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विच क्रिएचर्स, मतलब क्रिएचर का मतलब यह है कि जीव, which creatures awake in the morning before the children does, ठीक है। बच्चों के उठने से पहले कौन-कौन से जो जीव हैं वो उठ चुके हैं। तो अभी फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन हम लोगों ने देखा है, एग्जैक्टली भले ही इसमें कहने का तरीका बदल गया है, लेकिन ये भी वही क्वेश्चन है। तो हम इसका आंसर इस प्रकार से देंगे कि मेनी क्रिएचर्स अवॉक, ठीक है, बहुत सारे जीव उठ चुके हैं इन द मॉर्निंग, ठीक है, सुबह में बहुत सारे जीव उठ चुके हैं बिफोर द चाइल्ड डज, ठीक है। अब बच्चे के उठने से पहले बहुत सारे जीव उठ चुके हैं। डस के बाद यहाँ पे फुल स्टॉप रहेगा। लाइक टिनेस्ट चिकन, जैसे कि यहाँ पे लाइक का मतलब लिखा गया है जैसे, टिनेस्ट चिकन का मतलब छोटी छोटे मुर्गी के बच्चे, सीप, डक्स, ठीक है, एंड एक्सेट्रा। तो अभी मैंने यहाँ पर भी बहुत सारे जीवों का नाम नहीं लिखा कि कौन-कौन ऐसे जीव हैं जो बच्चों के उठने से पहले जग चुके हैं। तो मैंने बहुत सारे, अ, जीवों का नाम नहीं लिखा, बस दो तीन लिख देना काफ़ी है। It's enough for the answer, है ना। ये आंसर के लिए बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अगर मैंने यहाँ पे बर्ड्स भी लिखा होता, इसके अलावा जो काउस, हॉर्सेस एक्सेट्रा लिखा होता तो थोड़ा लंबा हो जाता। तो आप लोग बस ऐसे लिखोगे कि many creatures awake in the morning before the child does, like tiniest chicken, sheep, ducks etcetera, right. तो ये हमारे क्वेश्चंस के, हमारे जो, अ, जो पूछे गए हैं तीनों क्वेश्चंस, वो उनके ये हमारे आंसर रहे। अब चलिए कुछ और भी एक्सरसाइजेस हैं जिनको हमें कर लेना बहुत ही ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग अब वर्ड पावर में आ गए हैं और इससे पहले कि हम लोग वर्ड पावर पढ़ें, पढ़ें उसके पहले मैं आपको कुछ बातें बता देना चाहता हूँ। फ्रेंड्स आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी जुड़ सकते हैं, उसका मैंने लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि मैं Rainbow Class 4 से Rainbow Class 8 तक के हिंदी, हिंदी अनुवाद और उनके क्वेश्चन आंसर को कराते रहता हूं। तो अगर आपको उनकी videos की आवश्यकता है तो आप प्लीज़ एक बार डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करें, वहां पर आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है कि which words have a similar sound in the poem, है ना। तो वैसा कौन सा वर्ड है जो सिमिलर का मतलब मिलता जुलता, वो कौन से शब्द हैं जिनकी जो आवाज़ है वो पोएम में मिलती जुलती है। जैसे कि डे का यहाँ पे प्ले लिखा गया है ना, डे का पोएम में प्ले एक साउंड है जहाँ पे, चलिए मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। जैसे यहाँ पे लिखा गया है ट्री, ओके, तो इसका बीज लिखा जाएगा, मतलब इसका जो साउंड है वो बी से बिल्कुल मिल रहा है। बेड है तो यहाँ पे हेड हो जाएगा, आउट है तो अबाउट हो जाएगा, और सीप है तो चीफ हो जाएगा। तो ये वो रहा एग्जाम्पल। बोल रहा था कि पोएम में कौन से ऐसे ऐसे वर्ड्स हैं जिनका जो है साउंड मिल रहा है। तो डे का किससे मिल रहा है, तो डे के लास्ट में डे, डे का आएगा प्ले, लास्ट में जरा देखो ए आ रहा है ना, डे प्ले आ रहा है ना। अभी देखते हैं बेड, बेड लास्ट में ड आ रहा है, तो यहाँ पे देखिए हेड, इसका भी हेड आ रहा है। तो बेड लिखा गया था तो उसके लास्ट में क्या हम लोग जोड़ेंगे, हेड जोड़ेंगे, मतलब इसका साउंड हेड से मिल रहा है। अब यहाँ पे देखिए आउट लिखा गया है, तो इसके भी लास्ट में क्या आ रहा है, आउट, मतलब अबाउट तो लिखा गया पर यहाँ पे क्या आ रहा है, आउट। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, ओके।
तो ये सारे यहाँ पे एग्जाम्पल्स थे, सीप का यहाँ पे चीप लिखा गया था। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कुछ एक्टिविटीज़ में भी दिया गया है और बोला गया है कि talk about different sound of words and animals with the teachers and learn it, है ना। तो बोला ये जा रहा है कि टॉक अबाउट मतलब बात कीजिए डिफरेंट साउंड, अलग अलग आवाज़ों के बारे में ऑफ वर्ड्स मतलब चिड़ियाओं के अलग अलग आवाज़ों के बारे में और जानवरों के अलग अलग आवाज़ों के बारे में आप अपने शिक्षक और अपने मतलब शिक्षक से बात कीजिए और उनको सीखिए। तो काऊ जो होती है वह काऊ बोल मतलब बो बोलती है, मतलब बाव बोलती है, ठीक है। अब यहाँ पे बी जो मधुमक्खियाँ होती हैं वो बूजिंग करती हैं, मतलब भिन भिनाती हैं। कैट जो होती है वो म्याऊं बोलती है, डॉग जो होता है भौंकता है, लायन रोर करता है मतलब दहाड़ता है। एंड यहाँ पे देखिए कुक जो होता है, जो कॉक होता है, जो मुर्गा होता है, ठीक है, वो डूडले डू बोलता है, मतलब डूडले डू बोलता है, तो कुकू कू बोलता है मुर्गा। तो ऐसे जो हमारे एक्टिविटीज़ थे उन सभी एक्टिविटीज़ को हम लोगों ने पढ़ लिया। आई होप कि आपको अब इसमें किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी और वीडियो आप लोग को बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स इसके अगले वीडियो में। वीडियो आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you for watching this video. Video देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।